प्रश्न संख्या दो, सेकंड में बदलें। प्रश्न दो, तो प्रश्न दो का क, पंद्रह मिनट, तो पंद्रह मिनट को सेकंड में बदलना है, तो एक मिनट में साठ सेकंड होता है, तो पंद्रह मिनट में कितना होगा, पंद्रह गुना साठ सेकंड, पंद्रह गुना साठ सेकंड, तो पंद्रह छक नब्बे, देखिए पंद्रह छक नब्बे, तो एक शून्य और है यानी नौ सौ, पंद्रह गुना साठ नौ सौ हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह छक होता है नब्बे और एक शून्य और है, देखिए यहाँ पे साठ है, इसीलिए एक शून्य और देंगे तो नौ सौ हो गया, तो नौ सौ सेकंड, तो पंद्रह मिनट बराबर कितना हो जाएगा, नौ सौ सेकंड। तो एक मिनट में साठ सेकंड होता है, तो पंद्रह मिनट में नौ सौ सेकंड। दस मिनट बीस सेकंड, दस मिनट, दस मिनट बीस सेकंड, तो इसको सेकंड में बदलना है तो दस मिनट, एक मिनट में होता है साठ सेकंड, तो दस मिनट में देखिए दस गुना साठ, दस गुना साठ सेकंड जोड़ ये बीस सेकंड है, तो एक मिनट में साठ सेकंड, तो दस मिनट में दस गुना साठ, तो कितना हो जाएगा, दस गुना साठ यानी छः सौ, दस को साठ से गुना करेंगे तो छः सौ, छः गुना एक छः और दो शून्य है, एक शून्य इस पे एक शून्य इस पे, तो दो शून्य देंगे यानी छः सौ सेकंड जोड़ बीस सेकंड कितना हो गया, ये दोनों को अब जोड़ देंगे क्योंकि दोनों सेकंड में है, तो छः सौ बीस, छः सौ जोड़ बीस, छः सौ बीस सेकंड, ठीक है, छः सौ बीस सेकंड यानी दस मिनट बीस सेकंड बराबर हो गया छः सौ बीस सेकंड। ग आठ मिनट चालीस सेकंड, आठ मिनट चालीस सेकंड, तो एक मिनट में साठ सेकंड, तो आठ मिनट में आठ गुना साठ सेकंड तो देखिए सेकंड को संक्षेप में इस तरह से लिख सकते हैं। देखिए ये सेकंड को इस तरह से लिख सकते हैं संक्षेप में, तो आठ गुना साठ सेकंड हो जाएगा आठ मिनट बराबर। अब इसको जोड़ देंगे, जोड़ चालीस सेकंड, ठीक है। सेकंड को इस तरह हम लिख सकते हैं संक्षेप में। तो आठ गुना साठ यानी आठ छः अड़तालीस यानी चार सौ अस्सी हो जाएगा। आठ गुना साठ तो चार सौ अस्सी सेकंड जोड़ चालीस सेकंड, ठीक है। चार सौ अस्सी सेकंड जोड़ चालीस सेकंड कितना हो जाएगा? तो इसको जोड़ देंगे, शून्य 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 आठ चार बारह, हाथ में रहा एक, चार एक पाँच, यानी पाँच सौ बीस सेकंड। तो आठ मिनट चालीस सेकंड बराबर हो गया पाँच सौ बीस सेकंड। घ सात घंटा चालीस मिनट, तो सात घंटा चालीस मिनट को सेकंड में बदलना है। तो देखिए एक घंटा में साठ मिनट होता है और एक मिनट में साठ सेकंड, तो कितना हो जाएगा? सात गुना साठ और गुना साठ सेकंड जोड़ जोड़ चालीस मिनट में चालीस गुना साठ सेकंड। तो सात घंटा को पहले सेकंड में बदलेंगे तो एक घंटा में साठ मिनट, तो देखिए पहले मिनट में बदलना होगा, तो सात गुना साठ करेंगे तो ये हो गया मिनट में। घंटा को पहले मिनट में बदलेंगे तभी सेकंड में बदलाएगा, तो सात घंटा को पहले मिनट में बदलें तो सात गुना साठ, ठीक है, फिर उसको सेकंड में, तो फिर साठ से गुना करेंगे। तो सात घंटा को सेकंड में बदलने के लिए सात गुना साठ गुना साठ करना होगा, ठीक है, क्योंकि एक घंटा में साठ मिनट होता है और एक मिनट में साठ सेकंड, तो पहले मिनट में बदलेंगे तो सात गुना साठ हो गया, यानी सात घंटा में हो गया सात गुना साठ मिनट। तो इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? सात छक बयालीस, बयालीस छक, तो सात छक बयालीस, बयालीस को छः से गुना करेंगे तो छः दूनी बारह, हाथ में रहा एक, छः चौक चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ बावन। तो लिखेंगे यहाँ पे दो सौ बावन और फिर दो शून्य, देखिए एक शून्य इस पे एक शून्य इस पे, तो दो शून्य देंगे तो यह हो गया सेकंड में। अब इसको गुना करेंगे छः चौक चौबीस और दो शून्य, एक शून्य इस पे एक शून्य इस पे, तो दो शून्य देंगे सेकंड, यानी सात घंटा में हो गया पच्चीस हज़ार दो सौ सेकंड और चालीस मिनट में हो गया दो हज़ार चार सौ सेकंड। ठीक है, तो घंटा को सेकंड में बदलने के लिए साठ गुना साठ करते हैं, यानी सात गुना साठ गुना साठ। तो पहले एक घंटा में साठ मिनट होता है, तो पहले साठ से गुना करेंगे, फिर एक मिनट में साठ सेकंड, तो फिर साठ से गुना करेंगे, तो अब ये सेकंड में हो जाएगा। सात घंटा बराबर कितना हो गया पच्चीस हज़ार दो सौ सेकंड और चालीस मिनट बराबर दो हज़ार चार सौ सेकंड। अब इसको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए शून्य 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 दो और चार छः पाँच और दो सात, यानी कितना आ गया तो सत्ताईस हज़ार छः सौ सेकंड। यानी सात घंटा चालीस मिनट में कितना होगा सत्ताईस हज़ार छः सौ सेकंड। तो इस तरह प्रश्न घ तक हल कर लेंगे, यानी सात घंटा में हो गया पच्चीस हज़ार दो सौ सेकेंड और चालीस मिनट में दो हज़ार चार सौ सेकेंड। तो सात घंटा चालीस मिनट में कुल सेकंड कितना हो जाएगा सत्ताईस हज़ार छः सौ।